स्वागत है दोस्तों आपका Amplifier World चैनल में और आज ये PCB बनकर आ चुकी है। जी हाँ, ये एक 1500 वाट NPN driver board का ये blank PCB आपके सामने है। इसमें केवल NPN ट्रांजिस्टर आउटपुट स्टेज में लगाकर इससे 1500 वाट तक का आउटपुट पावर लिया जा सकता है। तो देखिए, अगर आपको इससे मैक्सिमम आउटपुट पावर लेना है तो आप इसमें फाइव टू डबल ज़ीरो मतलब आ, इसमें वन नाइन फोर थ्री यानी कि पीएनपी ट्रांजिस्टर का यूज़ नहीं होता है, दोनों ही साइड इसमें फाइव टू डबल ज़ीरो लगेंगे। या फिर अगर आप इसे आ, कम वाटेज में यूज़ करना चाहते हैं, जो बंदे 100 वाट से लेके 500 वाट तक एप्लीकेशन करना चाहते हैं, तो वो इसके साथ two N three zero five five भी यूज़ कर सकते हैं। तो two N three zero five five ये maximum sixty volt D C support करता है, इसीलिए इसके लिए थर्टी सिक्स वोल्ट सप्लाई मतलब छत्तीस zero thirty six zero thirty six का ट्रांसफार्मर यूज़ करना पड़ेगा। बट आप इसे two N three seven seven three use करते हैं या फिर five two double zero use करते हैं तो आप इसमें इजीली सेवेंटी ज़ीरो सेवेंटी का ट्रांसफार्मर यूज़ कर सकते हैं। तो इस वजह से आपको मिलेगा मैक्सिमम पावर आउटपुट। तो यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर एक आईसी लगी हुई है। ये आईसी एक्चुअली इसका फंक्शन है डीसी ऑफसेट करेक्शन। तो जैसे ही बड़े पावर एम्पलीफायर होते हैं उनमें डीसी ऑफसेट का जो इशू होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसीलिए इसमें प्रीसेट ना देते हुए इसमें ये आईसी का यूज़ किया गया है, जो ऑटोमेटिकली इसका डीसी ऑफसेट को माइक्रो वोल्ट में कन्वर्ट कर देगा। मतलब आउटपुट जो डीसी होता है वो नॉर्मल जो एम्पलीफायर होते हैं उसमें लगभग 30 से 40 मिली वोल्ट के करीब हो जाता है, कितना भी अच्छा आप ट्यून करेंगे। लेकिन इसमें वही डीसी ऑफसेट वोल्टेज जब आप इसको लगाएंगे, इसको देखेंगे तो वो बिल्कुल माइक्रो वोल्ट में चला जाता है, बहुत कम हो जाता है। इसीलिए मैं इसे जीरो ऑफसेट सीरीज़ इसका नाम दिया है, जीरो ऑफसेट। तो यहाँ पर आपका फ़ायदा ये होगा, जैसे ही जीरो ऑफसेट होता है तो आप इसके साथ साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर यूज़ कर सकते हैं। देखिए, साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी कॉइल जो होता है वो काफ़ी, मतलब उसका रेजिस्टेंस तो बहुत कम होता है, उसमें केवल इंडक्टिव एप्लीकेशन होता है ट्रांसफार्मर में, और जो वाइंडिंग का रेजिस्टेंस होता है वो काफ़ी कम होता है। तो ऐसे समय में डीसी ऑफसेट की वजह से नॉर्मल एम्पलीफायर जब आप लगाते हैं, साउंड आउटपुट ट्रांसफार्मर एप्लीकेशन करते हैं, तो उनके डीसी ऑफसेट वोल्टेज की वजह से वो बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ करने लगता है और नतीजा ये होता है कि एम्पलीफायर शॉर्ट सर्किट हो जाता है। लेकिन ये driver board यूज़ करने के बाद ऐसी कोई समस्या नहीं होगी। तो इसकी खास बात और बता दूं कि ये ये जो सर्किट डायग्राम है ये लिया गया है वीडियो रोकोला से, जो कि NPN का DRIVER BOARD आता है। तो वो एक्चुअली काफ़ी चौड़ाई में होता है, उसका लेंथ जो ये चौड़ाई जो होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, इसको वो कॉम्पैक्ट किया गया है और उसमें डीसी ऑफसेट करेक्टर फंक्शन नहीं था तो यहाँ पर वो ऐड कर दिया गया है। तो इस तरीके से ये जीरो ऑफसेट फीचर्स इसके अंदर आ गया है और इसका PCB available है। तो फ़िलहाल मेरे पास भी कुछ PCB है, तो मैक्सिमम PCB आप इसका परचेस कर सकते हैं Amplifier PCB Channel से, क्योंकि उन्होंने ये PCB बनाकर भेजा है मेरे पास में, मैंने उनको पीडीएफ दिया था। तो ये मिस्टर योगेश शास्त्री नगर गाज़ियाबाद यूपी, ये उनका कॉन्टैक्ट नंबर है और Amplifier PCB नाम से उनका चैनल है, आप वहाँ से ले सकते हैं। और मेरे पास कुछ लिमिटेड पीस है, तो हो सकता है कि मैं केवल इनके कंप्लीट बोर्ड ही बना बना लूँ। फ़िलहाल सेलिंग वगैरह का काम तो मैं बहुत कम कर रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सेलिंग करने के लिए उतना टाइम नहीं होता, कंपोनेंट फिलिंग का उतना टाइम नहीं होता है। लेकिन जो भी ज़्यादा क्वांटिटी में लेना चाहते हैं तो Amplifier PCB Channel से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ़िलहाल ये वीडियो बस इतना ही है और इसका कंपोनेंट फिलिंग और इसका टेस्टिंग और बाकी सारी जो डिटेल चीज़ें हैं वो बाद में आने वाली है। तब तक आप चाहें तो इसका PCB परचेस कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें इसका PCB का कंपोनेंट फिलिंग और इसकी टेस्टिंग, आउटपुट ट्रांजिस्टर के कनेक्शन, बाकी सभी जानकारी होंगी। तो मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.